नमस्कार दोस्तों, मैं Vinod touch life beauty channel में एक बार फिर आप सबका स्वागत करता हूं। इस भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में हम इतने व्यस्त हो गए हैं कि अपने शरीर का ख्याल नहीं रख पाते, जिसके कारण हमारा इम्यून सिस्टम खराब होता जा रहा है। अगर हमारा इम्यून सिस्टम खराब होगा तो हमारे शरीर में रोगों से लड़ने की क्षमता समाप्त हो जाएगी और हम बीमार होने लग जाएंगे। जैसे कि आप जानते ही होंगे दोस्तों, आज हमारे देश में एक महामारी ने जन्म ले लिया है जिसका नाम है कोरोना वायरस। यह वायरस बहुत ही खतरनाक है। यह जिससे भी हो जाता है, अगर उसका इम्यून सिस्टम मजबूत नहीं है तो वह उसके लिए काफ़ी खतरनाक साबित हो जाता है। अगर आपका इम्यून सिस्टम खराब है तो अगर आप इस वायरस की चपेट में आ जाते हैं तो यह आपकी जान के लिए भी खतरा बन जाता है। इस वायरस से हम तभी बच सकते हैं जब हमारे शरीर की प्रतिरोधक क्षमता मजबूत होगी। आज हम आपको बताएंगे कि आप अपने इम्यून सिस्टम को किस प्रकार से मजबूत बना सकते हैं। और दोस्तों, अभी तक आपने हमारे चैनल touchlifebeauty को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और साथ में दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, अपने इम्यून सिस्टम को बनाने के लिए आपको अधिक से अधिक मात्रा में पानी पीना है। पानी इम्यून सिस्टम को बनाए रखने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, क्योंकि जल एक प्राकृतिक औषधि है। प्रचुर मात्रा में शुद्ध जल के सेवन से शरीर में जमा कई प्रकार के फैट दूर हो जाते हैं और हमारे शरीर की प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती है। पानी या तो सामान्य हो या फिर गुनगुना गर्म हो, फ्रिज के पानी से बचें। इसके अलावा दोस्तों, आप रसदार फलों का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। रसदार रसदार फलों में भरपूर मात्रा में विटामिन पाई जाती है जो कि हमारे इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाने में हमारी काफ़ी मदद करती है। इसलिए जितना हो सके आपको रसदार फलों का उपयोग करना चाहिए। इसके अलावा आपको दोस्तों सलाद के रूप में भी फलों का उपयोग करना चाहिए। सलाद के रूप में आपको टमाटर, खीरा, ककड़ी, गाजर, प्याज आदि का इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि इसमें अधिक मात्रा में सेवन करने से आपके शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी, जिससे कि आपको आपका इम्यून सिस्टम भी बढ़ जाएगा। योग एक इम्यून सिस्टम को बढ़ाने का बहुत ही महत्वपूर्ण उपाय माना गया है। अगर आपका इम्यून सिस्टम मजबूत नहीं है तो आप नियमित रूप से व्यायाम कीजिए, इससे आपका इम्यून सिस्टम काफ़ी मजबूत होगा और आपके शरीर के लिए काफ़ी लाभकारी होगा। शरीर को स्वस्थ और मजबूत बनाए रखने के लिए आपको योग अवश्य करने चाहिए और इस बीमारी से आप बच सकते हैं। तो ये थी दोस्तों इम्यून सिस्टम से जुड़ी एक महत्वपूर्ण जानकारी। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई। अगर पसंद आई है तो कमेंट में ज़रूर बताएं और साथ में वीडियो को व्हाट्सएप, फेसबुक और ट्विटर पर अपने दोस्त और फैमिली के साथ शेयर करें। तब तक के लिए दोस्तों मिलते हैं एक नई जानकारी में। नमस्कार दोस्तों।